दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं pm vishwakarma yojana के बारे में। तो फ्रेंड pm vishwakarma yojana में आप ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं, आज की इस video में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए इस video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड pm vishwakarma yojana में ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर देना होगा और वहां पे टाइप करना होगा पीएम विश्वकर्मा। पीएम विश्वकर्मा टाइप करके आपको सर्च कर देना होगा। तो यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया और सर्च करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आ रहा है। सबसे ऊपर वाले लिंक पर ही आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं लिखा है पीएम विश्वकर्मा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे, लेकिन फ्रेंड आपको क्लिक करना होगा लॉगिन। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं applicant beneficiary login, CSC login, admin login. तो अगर आप अप्लीकेंट बेनिफिशियरी लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ से आवेदन नहीं कर पाएंगे। आपको सीएससी लॉगिन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पे तीन ऑप्शन दे रहा है, तो आपको दूसरे ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा सीएससी रजिस्टर, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड आपको सीएससी आईडी और पासवर्ड मांगेगा, तो आपको अपना सीएससी आईडी और पासवर्ड डाल देना होगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि हमारे पास सीएससी आईडी पासवर्ड नहीं है, तो अगर आपके किसी भी फ्रेंड सर्किल में किसी का भी आईडी पासवर्ड है तो वहाँ पे डाल के लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपके पास सीएससी आईडी पासवर्ड नहीं है तो आपको किसी भी नज़दीकी सीएससी सेंटर पे जाना होगा और वहां पर आपको अपना आवेदन करना होगा। उसके बाद देख सकते हैं सीएससी आईडी पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे लिखा है कि रजिस्टर्ड now. यहाँ पे बोल रहा है कि आपके परिवार में कोई भी गवर्नमेंट एम्प्लॉई है या नहीं है, तो यहाँ पे नो पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पर भी आपको नो पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना होगा और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है उसको यहाँ पे डाल देना होगा और यहाँ पे आपका जो भी आधार नंबर है उसको डाल देना होगा और ये जो कैप्चा है कैप्चा डाल के चेक मार्क लगा देना होगा और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना होगा। और कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं आधार वेरिफिकेशन और आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उस पर एक छह अंक की ओटीपी आएगी। तो देख सकते हैं हमारे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है पचपन छत्तीस इक्कीस, तो पचपन छत्तीस इक्कीस मैंने डाल दिया। उसके बाद कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं आधार वेरिफिकेशन, आपका आधार नंबर यहाँ पे आ चुका। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं बायोमेट्रिक डिवाइस not registered यहाँ पे आ रहा है, तो इसको कट कर देना होगा और यहाँ पे चेक बॉक्स है, इस पे चेक मार्क लगा करके वेरीफाई बायोमेट्रिक पर क्लिक कर देना होगा। वेरीफाई बायोमेट्रिक पे क्लिक करने के बाद आपका जो भी डिवाइस लगा, जैसे मंत्रा या मोर्फो जो भी है, वो जलने लगेगा और जिसका भी आवेदन आप कर रहे हैं उसका जो अंगूठा है वो बायोमेट्रिक डिवाइस पे आपको लगवा देना होगा।
और जो है बायोमेट्रिक लगाएंगे, बायोमेट्रिक लगाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग लेगा और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं पर्सनल डिटेल्स देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है और इस फॉर्म को आपको पूरा भरना होगा। तो फ्रेंड यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी सारी चीजें भर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं फुल नेम यहाँ पे ऑटोमेटिक इनके आधार से ले लिया है। उसके बाद यहाँ पे इनके पिता का नाम अगर रहेगा तो पिता का नाम, अगर मान लीजिए किसी लेडीज का है तो उसके पति का नाम है इस फादर या स्पाउस नेम में, तो यहाँ पे उनका नाम यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है। डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ चुका है, जेंडर यहाँ पे देख सकते हैं ऑटोमेटिक आ चुका है। मैरिटल स्टेटस में अगर उनकी शादी हो चुकी है तो मैरिड, अगर नहीं हुआ है तो अनमैरिड। तो यहाँ पे इनकी शादी हो चुकी है तो मैरिड। उसके बाद यहाँ पे कैटेगरी में आ, यहाँ पे अगर जनरल में आते हैं अगर आप तो जनरल पे क्लिक कर दीजिए, S C S T O B C. तो यहाँ पे मैं आता हूँ ओबीसी, ओबीसी पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि दिव्यांगजन। तो अगर व्यक्ति दिव्यांग है तो यस करिए, अगर नो नहीं है तो नो पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद अगर मान लीजिए कोई दिव्यांग है तो यस करके और यहाँ पे जो भी डिसेबिलिटी है उसको आप यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, मतलब जो भी है तो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। अगर अंधा है तो ब्लाइंडनेस, यहाँ पे बहुत सारी चीजें यहाँ पे दी गई हैं। तो यहाँ पे दिव्यांग नहीं है तो मैं नो पर क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे लिख रहा है कि are you doing business in same state, तो यस कर दीजिए। और यस करने के बाद यहाँ पे are you doing business in same district, अगर आप उसी डिस्ट्रिक्ट में सेम डिस्ट्रिक्ट में ही बिजनेस कर रहे हैं तो यस पे क्लिक कर देना होगा। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यस हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अगर माइनॉरिटी कैटेगरी में अगर आते हैं, कोई भी मुस्लिम भाई हैं तो उनको यस करना होगा। और यस करने के बाद सेलेक्ट माइनॉरिटी पे क्लिक करके मतलब यहाँ पे आ, देख सकते हैं बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन, जैन, मुस्लिम, सिख, मतलब जो भी इनमें से जो लोग भी हैं आप माइनॉरिटी पे क्लिक करके आप यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई मुस्लिम है तो यस कर दीजिए, माइनॉरिटी यस, और मुस्लिम पे क्लिक कर दीजिए। सिख हैं तो सिख, बुद्धिस्ट हैं तो बुद्धिस्ट, और क्रिश्चियन है तो क्रिश्चियन। तो अगर मैं यहाँ पे हिंदू हूँ तो मैं इसे नो कर दे रहा हूँ। और नो पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कंटेक्ट डिटेल्स, यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा और यहाँ पे आपका आधार नंबर आ जाएगा और यहाँ पे पैन कार्ड। अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आप यहाँ पे पैन नंबर डाल दीजिए। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं। तो चलिए आप थोड़ा सा नीचे चलते हैं और यहाँ पे फैमिली डिटेल्स में देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है राशन कार्ड नंबर, ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ सकते हैं। अगर आपके पास राशन कार्ड नंबर है तो आप यहाँ पे डाल दीजिए, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे फैमिली मेंबर डिटेल्स, यहाँ पे फैमिली मेंबर के डिटेल्स को यहाँ पे डालना है, ये जरूरी है। देख सकते हैं यहाँ पे स्टार मार्क लगा है, तो आपको ऐड रो पर क्लिक कर देना होगा। अगर किसी के पास राशन कार्ड है तो फैमिली मेंबर ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाता है, उसको भरने की जरूरत नहीं है। मेरे केस में आ, इनका नाम राशन कार्ड में नहीं है, इसलिए यहाँ पे किसी भी फैमिली का नाम नहीं आ रहा है, मतलब राशन कार्ड से ऑटोमेटिक फेच नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे मैं ऐड रो पर क्लिक करके यहाँ पे इनकी डिटेल्स को डाल दे रहा हूँ। तो नेम डालने के लिए आ गया, उसके बाद यहाँ पे रिलेशनशिप, तो रिलेशनशिप में मैं इनका जैसे यहाँ पे नाम डाल दे रहा हूँ, उसके बाद सेल्फ और उसके बाद इनका आधार नंबर, उसके बाद एक ऐड और यहाँ पे रो ऐड कर ले रहा हूँ। बाद इनके पति का नाम यहाँ पे लिख दूंगा, उसके बाद यहाँ पे सेल्फ में यहाँ पे देख सकते हैं, उसके बाद यहाँ पे रिलेशनशिप में हस्बैंड यहाँ पे कर दे रहा हूँ, उसके बाद यहाँ पे उनका आधार नंबर यहाँ पे डाल देना होगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी भर ले रहा हूँ। अगर मान लीजिए आपका यहाँ पे राशन कार्ड से डिटेल्स फेच नहीं हो रही हैं तो आपको यहाँ पे अपना नाम वगैरह सब कुछ यहाँ पे डाल देना होगा, जैसे मैं डाल रहा हूँ। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं आधार एड्रेस में ऑटोमेटिक यहाँ पे आधार एड्रेस आ चुका है, स्टेट उत्तर प्रदेश, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे कुशीनगर, यहाँ पे पिन कोड ऑटोमेटिक आ चुका है। और यहाँ पे ये बोल रहा है कि करंट एड्रेस वो यहाँ पे सेम मेरा मतलब जो आधार कार्ड में है वही सेम एड्रेस में यहाँ पे डालना है। अगर मान लीजिए आप किसी दूसरे एड्रेस पे आप रहते हैं तो अदर पे क्लिक करके आप यहाँ पे दूसरा एड्रेस यहाँ पे डाल सकते हैं, करंट एड्रेस जो भी है आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा सेम एड्रेस है जो भी करंट एड्रेस है और जो जहाँ पर मैं प्रेजेंट एड्रेस और करंट एड्रेस दोनों सेम है। सेम एज आधार एड्रेस पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे लिख रहा है कि do you come under gram panchayat. अगर आप ग्राम पंचायत से आते हैं तो यस करिए, अगर आप नहीं आते हैं ग्राम पंचायत से तो नो पे क्लिक करके आपका जो भी यूएलबी जोन है, मतलब जो भी आपका टाउन एरिया है उसको आपको यहाँ पे डाल देना होगा। तो यहाँ पे मैं ग्राम पंचायत से आता हूँ तो यस पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और ग्राम पंचायत पे क्लिक कर यस पे क्लिक करने के बाद ब्लॉक जो भी आपका होगा, जैसे मेरा है कप्तानगंज, कप्तानगंज मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद ग्राम पंचायत, आपका जो भी ग्राम पंचायत है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं जल्दी से यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पे प्रोफेशन आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। देख सकते हैं सेलेक्ट ट्रेड प्रोफेशन। तो अगर मान लीजिए आप देख सकते हैं बार बार नाई है तो नाई, यहाँ पे कई सारे ऑप्शन हैं। यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि नाई, उसके बाद यहाँ पे mat maker, broom maker, basket maker, मतलब अगर आप बास्केट मेकर हैं तो आप यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लीजिए, लोहार हैं तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए, बोट मेकर हैं तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं कारपेंटर बढ़ई, और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं footwear maker, doll and toy maker, fishing net maker, garland maker, मालाकार, उसके बाद यहाँ पे सुनार, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं हैमर एंड टूल किट, लोक स्मिथ। अगर आप सिलाई मशीन के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो टेलर वाला सेलेक्ट कर लीजिए। अगर मान लीजिए कोई राज मिस्त्री है तो वो क्या सेलेक्ट करेगा, तो मेसन वाला सेलेक्ट कर लीजिए। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन और आ रहे हैं, ब्रिक मेसन देख सकते हैं, concrete mason, plaster mason, tile mason. अगर कोई टाइल मिस्त्री है तो टाइल वाला सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसी तरह से फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं एक और ऑप्शन है यहाँ पे। इसके बाद फ्रेंड अगर मान लीजिए कोई मैट बनाता है तो बास्केट मेकर पे क्लिक करके और यहाँ पे सब ट्रेड भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं, बेसिक क्वायर फाइबर प्रोडक्ट्स, उसके बाद traditional basket maker, traditional broom maker और यहाँ पे ट्रेडिशनल मैट वेवर। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे सिलाई मशीन वाला आवेदन करना चाहता हूँ टेलर वाला, तो इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको चेक बॉक्स पर चेक मार्क लगा करके और बिजनेस एड्रेस, जो भी बिजनेस एड्रेस अगर मान लीजिए सेम एड्रेस पे नहीं है, बिजनेस आपका नहीं है, अगर मान लीजिए आपका करंट एड्रेस कहीं और है, मतलब आपका जो आधार कार्ड में एड्रेस है वो कुछ अलग है और आपका जहां पर भी बिजनेस करते हैं उसका एड्रेस अलग है, आधार पे क्लिक करके आप वहां पे पूरी डिटेल को भर सकते हैं। यहाँ पर मेरा सेम है तो सेम पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ कि सेम आधार कार्ड का जो एड्रेस है उसी पर ही बिजनेस भी है, तो आप इस पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे सारी चीजें एक बार और ध्यान से देख लीजिएगा और सेव पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद सेव पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ। सेव पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं डिटेल सेव सक्सेसफुली और आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा है कि क्रेडिट सपोर्ट इंफॉर्मेशन और देख सकते हैं दूसरे स्टेप पे आप आ चुके हैं क्रेडिट सपोर्ट इंफॉर्मेशन और यहाँ पे लिखा है कि सेविंग बैंक डिटेल्स। तो यहाँ पे आपके बैंक का नेम जो है उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो मेरा है सेंट्रल बैंक, तो सेंट्रल बैंक को मैं जल्दी से सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। आपका जो भी बैंक है उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद आपका जो भी एफएससी कोड है उसको आपको यहाँ पे डाल देना होगा और एफएससी कोड डालने के बाद आपका जो भी अकाउंट नंबर है उसको आपको यहाँ पे डाल देना होगा और फिर से आपको अकाउंट नंबर कंफर्म कर देना होगा। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है कि क्रेडिट सपोर्ट और यहाँ पे अगर आप लोन वगैरह लेना चाहते हैं, देख सकते हैं do you want to credit support, और यहाँ पे देख सकते हैं one lakh in first transaction with five percent interest to be paid. यहाँ पे 18 मंथ में आपको यहाँ पे पेड करने होंगे 1 लाख रुपए अगर आप लोन लेते हैं तो। अगर आप सेकंड बार में 2 लाख रुपए और लेते हैं तो 5% के ब्याज दर पे आपको 2 लाख रुपए दिए जाएंगे और 30 मंथ पे आपको रीपेमेंट करना होगा, दोबारा आपको वहां पे दे देने होंगे। तो फ्रेंड अगर आप लोन लेना चाहते हैं तो आपको मे बी लेटर पे आपको क्लिक करना होगा। इस पे जब क्लिक करेंगे तो यस हो जाएगा और यहाँ पे जितना भी लोन अगर आप लेना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पे डाल देना होगा। तो फ्रेंड मिनिमम देख सकते हैं पचास हजार, पचास हजार से अधिक ही आप लोन ले सकते हैं, पचास हजार से एक लाख के बीच में आप लोन ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं नीचे लिखा कि select preferred bank to take in loan, मतलब किस बैंक अकाउंट में लोन लेंगे, जो बैंक आप ऊपर यहाँ पे दे रहे हैं इसी बैंक में। तो यहाँ पे लिखा है कि सेम एज सेविंग। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे बोल रहा है कि loan purchase you can select multiple if apply, मतलब किस लिए आप लोन ले रहे हैं। तो आप यहाँ पे परचेज ऑफ इक्विपमेंट, अगर आप कोई इक्विपमेंट खरीद रहे हैं या अगर आप अपने जो भी बिजनेस है उसके कैपिटल को बढ़ाना चाहते हैं, कैपिटल में लगाना चाहते हैं, या अपने बिजनेस के एक्सपेंस को बढ़ाना चाहते हैं, मतलब तीनों में से कोई भी कारण आप यहाँ पे दे सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे एग्जिस्टिंग लोन, अगर कोई भी लोन वगैरह चल रहा है आपका तो यहाँ पे आप उसकी डिटेल्स को डाल सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये ऑप्शनल है, अगर आप इसे छोड़ना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि डिजिटल इंसेंटिव डिटेल्स, अगर आप डिजिटल ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको यहाँ पे इंसेंटिव दिया जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी नंबर यहाँ पे डाल देना होगा। ये ऑप्शनल है, आप इसे छोड़ भी सकते हैं। अगर आप अपना यूपीआई आईडी डाल देते हैं तो अगर आप कोई भी डिजिटल ट्रांजैक्शन करते हैं सौ रुपये के ऊपर तो आपको सौ रुपये पर एक रुपये मिल जाएंगे यहाँ पे इंसेंटिव। तो यहाँ पे मुझे ये सब नहीं चाहिए, मुझे लोन वगैरह नहीं चाहिए। यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पे मुझे लोन वगैरह कुछ नहीं चाहिए। अगर लोन चाहिए अगर किसी को तो मैं पूरा डिटेल में बता दिया हूँ कि क्या क्या करने होंगे। तो यहाँ फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अकाउंट नंबर मैंने डाल दिया, उसके बाद आईएफएससी कोड डाल दिया और यहाँ पे ब्रांच सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दे रहा, तो बहुत सारे लोग यहीं पे परेशान हो जाएंगे। तो आपको ब्रांच अगर यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं दे रहा तो आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद सेव पर आपको क्लिक कर देना होगा। जब आप सेव पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और अभी ये प्रॉब्लम हट जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है डिटेल्स सेव्ड सक्सेसफुली, तो आपको थोड़ा सा ऊपर जाना होगा और ऊपर जाने के बाद आपको फिर से इस पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपका जो एफएससी कोड है यहाँ पे आ चुका है और ये देख सकते हैं आपका जो भी ब्रांच है वो भी आ चुका है। तो इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और सेलेक्ट करने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और आप थर्ड स्टेप में पहुंच चुके हैं। और यहाँ पे स्किल ट्रेनिंग यहाँ पे लिख रहा है कि you are eligible for skill training for below training programme. यहाँ पे बेसिक देख सकते हैं ट्रेनिंग होगी पांच दिन की और एडवांस ट्रेनिंग यहाँ पे पंद्रह दिन की लिख रहा है कि आपको एडवांस ट्रेनिंग पंद्रह दिन का करना है और बेसिक ट्रेनिंग पांच दिन की। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं tool kit. Once you are registered and skill training certificate, you will be given a grant of यहाँ पे पंद्रह हजार रुपये लिख रहे हैं। तो फ्रेंड आपका जो भी ट्रेनिंग है वो कंप्लीट हो जाने के बाद आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ट्रेनिंग सर्टिफिकेट, और उसके साथ आपको पंद्रह हजार रुपये टूल किट खरीदने के लिए दिए जाएंगे। और उसके बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है मार्केटिंग सपोर्ट। अगर आपको किसी भी प्रकार का मार्केटिंग सपोर्ट चाहिए तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे यहाँ पे आ, service on e commerce platform, अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट पे कुछ सेल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मार्केटिंग सपोर्ट ले सकते हैं। या अगर देख सकते हैं logistic support required, brand building support, तो यहाँ पे मुझे ये सब नहीं चाहिए, जिसको चाहिए उस पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे मान लीजिए किसी का ई कॉमर्स वेबसाइट पे कुछ भी सामान बेच रहा है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। तो मुझे यहाँ पे नहीं करना है, आ, कोई भी सपोर्ट वगैरह नहीं लेना है, तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर दे रहा हूं। और क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं चौथे स्टेप में मैं आ चुका हूं। और यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं डिक्लेरेशन डिटेल्स, तो यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स यहाँ पे पढ़ लेनी होगी। और उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स है, चेक मार्क लगा करके आपको यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको एक बार पूरी डिटेल्स देख लेनी होगी कि सब कुछ सही है या नहीं सही है। अगर कुछ भी गलत है तो आप यहाँ से बैक करके आप यहाँ पे सुधार कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपको इस स्टेप पे जाना है तो इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे सुधार वगैरह कर सकते हैं, जिसमें करना है तो इस पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे मेरा सब कुछ सही है, मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर दे रहा हूँ। और नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपको चेक बॉक्स पे फिर से चेक मार्क लगाना होगा और चेक मार्क लगाने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। सबमिट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है और एप्लीकेशन सबमिटेड और यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है और डन पे आपको क्लिक कर देना होगा। यहाँ पे मैं डन पे क्लिक कर दे रहा हूँ और डन पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। और यहाँ पे फ्रेंड एप्लीकेंट का नेम आ चुका और यहाँ पे एप्लीकेशन सबमिटेड डेट यहाँ पे आ चुका और यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पे रिव्यू पेंडिंग बाय ग्राम पंचायत और यहाँ पे लिख रहा है एप्लीकेशन नंबर आपका यहाँ पे आ चुका है। और यहाँ पे थोड़ा सा नीचे चलते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं pm vishwakarma registration यहाँ पे स्टेप वन, स्टेप टू और स्टेप थर्ड यहाँ पे देख सकते हैं अभी एक कंप्लीट नहीं हुआ है। जब आपका ट्रेनिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पे हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे आपका जो स्टेप थर्ड है वो कंप्लीट हो जाएगा और यहाँ पे यहाँ से सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाते हैं और नीचे जाने के बाद यहाँ पे लिख रहा है कि डाउनलोड योर एप्लीकेशन पीडीएफ, इस पे आपको क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद आपका जो एप्लीकेशन पीडीएफ है वो डाउनलोड होकर के आ जाएगा। और यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं एप्लीकेशन स्टेटस में रिव्यू पेंडिंग बाय ग्राम पंचायत। तो फ्रेंड बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि हमने ऑनलाइन आवेदन तो कर दिया, उसके बाद यहाँ पे कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड जब भी आप ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो ऑनलाइन आवेदन करने के बाद आपका जो भी ग्राम प्रधान है उसके द्वारा ही वेरिफिकेशन किया जाएगा, मतलब वही वहाँ वेरीफाई करेगा, उसके बाद ही आपका आगे बढ़ेगा। मतलब अगर आपको जल्दी से अपना वेरिफिकेशन करना है, कंप्लीट करना है, तो आपको अपने ग्राम प्रधान से संपर्क करना होगा और उनके द्वारा अपने जो फॉर्म है उसको वेरीफाई करवा देना होगा, मतलब और इसके आगे जो भी अधिकारी हैं उनके पास चला जाएगा, उसके बाद वो लोग अपना काम करेंगे। तो फ्रेंड मैंने इस पीडीएफ को डाउनलोड कर दिया और यहाँ पे देख सकते हैं सारा डिटेल्स यहाँ पे आ चुका है। तो फ्रेंड हम लोग जो भी आवेदन किए हैं वो देख सकते हैं पूरा यहाँ पे पीडीएफ आ चुका है। इस फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से pm vishwakarma yojana में ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो चुकी है, लेकिन फ्रेंड मैं आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताया हूं कि किस तरह से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आएगी तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में बस इतना, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।